स्टॉप मुरानक जरूरत नहीं हमारे आदम यही मौझूद डॉंगें डंगाश हरियां जाविद, oksijen जाविद, करिके आड़द जाविद, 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 जाविद जाविद, कनरे यहीं कर दो कन þी व्या गी mapped मुर्भ श जाविद, कर批多 तुम लोगों को चारो तरफ से घेल लिया गया है मेरे आदमियों के सामने सरेंडर कर दो मैं तुम्हें पाँच गिनने तक का टाइम देती हूँ सेंगा कर दो कि लोग आदेती हूँ छोगों के टाहता है हंड्रेड ताउसन गिंती जाव बेवी जहां तक गिनना आता है बिल्लियों के गुराने से शेर काबू में नहीं आते जाओ जाकर कह जो अपने डाउंक से किसे राउंक करने के लिए मेजर किष्णराउ के साथ धरम सिंग भी आया है हुआ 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 है हुआ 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 हु अब आप्रिश्न कैसे होगा? अब तो लाइट के इंतिजाम करने का एक ही तरीखा है वो जेनरेटर लेकिन इसके लिए तो इन सारे सिपायों को खतम करके इस पूरे इलाखे पर कबजा करना होगा और ये नामुम्किन है शियर मैडनेस मेजर अंजो मेजर को अंदर ले जा मैं इंपोर्टन्ट नहीं हूँ, मिशन इंपोर्टन्ट है मुझे बचाने के लिए तुम लोगोंने मिशन को खत्रे में डाल दिया है तुम मिशन की फिकर मत करो मेजर ऐसे खत्रे मेरे लिए रोज के खेल है मुझे बुलाया तो भरोसा रखो मुट पर डाउक इन कुट्टो को मैं भूल के रख दूख माना धरम सिंग कि तुम इन सब को खत्म करतों के पर यह मत भूलो कि डाउंग के पास सिर्फ इतने ही सिपाई नहीं है उसके पास अजारों सिपाई है इन्यें मारो गये तो और सिपाई आ जाएंगे तुम्हारी गोलिया खत्म हो जाएंगी लेकिन ये सिपाई खत्म नहीं हो गए ये लड़ाई ही नहीं है खुदकुशी है उफ मुझे बचाने के लिए तुम लोगों ने क्या कर दिया है सर्थ यहां पर एक वाली है मेजर ये वैली सेफ है आप सब लोग उतर जाएंगे और अपनी जान बचाएए चली जल्दी करिए मेजर इतने कमजोर हो तुम एक फौजी के आन से जादा अपनी जान पहरी लगने लगी हाद जान भाले चली जाए लेकिन आन नहीं जाएगी डाउंग लेकिन को तो गितनी लाश यहां बचादूगा कि इनकी चिदा जलने के लिए जमीन कब बढ़ जाएगी लेकिन डाउंग तो जिन्दा रहेगा मेजर उसका जल्म तो जिन्दा रहेगा मेरे भाई अगर हम मर गए और डांग जिन्दा रहा तो हमारे साथ मर जाएगा हिंदुस्तानियों का वो गुरूर जो हिंदुस्तानी फौजों से वाबस्त है कि वो सिर्फ अपनी सरदों की इफाज़त नहीं करती बल्कि सारी दुर्या को दिख ला सकती है कि जब जब कोई डांग जैसा कमीना अपने नापाक किरादों के लिए आतंकवाद की तल्वार लेकर हिंदुस्तान में तेहल का बचाएगा तो हिंदुस्तानी सिपाही भी उसके मुल्क में जाकर उसके तेहलके का जवाब उसी तेहलके से देंगे ठीक है कमांडर तुम इन सब को लेकर इस वैली में उत्रूं तब तक इन सिपाहीं को मैं अंदर आने से रोकता हूं कमांडर भी कहते हो मेजर और उल्टी रीट भी सिखाते हूं भूल गए कि कमांडर खत्रे की जगह से पहले अपने साथियों को बाहर निकालता है और उनके बाद वो खुद निकलता है लेकिन हम आपको इस हालत में छोड़के कैसे जा सकते हैं माना के किस्मत ने हरा दिया है दोस्त पर इतने तो गुनेहगार नहीं हम मरे एक सिपाही की मौत क्या इसके भी हकदार नहीं हम आज से अपनी छोटी सी सेना का कमांडर मैं तुम्हें मुकर्र करता हूं मेजर मेरे दोस्त मेरा ये मिशन अब से तुम्हारा मिशन है तुम्हारा डॉंग ने मुझे जो चैलेंज दिया है उसे अब तुम्हें पूरा करना है तुम्हें डॉंग के आगे ये बात भले ही शर्मिन्दा हो जाए लेकिन ये सिपाही शर्मिन्दा ना होने पाए मेरे जिर कृष्वरे रहो, ना एक सिपाही शिर्मिंदा होगा और ना एक पाप और साथ ही, हम आपकी बेटी डॉली को साथ ले जाना नहीं भूलेंगे, ये बात है रहो हमारी मुव्मिंट की हर खबर दुष्मन तक पहुंच रही है, हो सकता है प्रांस्मीटर पर भेजी की हर इंफ्रमेशन दुष्मन का ट्रांस्मीटर केश कर रहा हो या फिर हो सकता है, जनरल कपूर के आफिस में कोई ख़तार बैठा हो इसका मतलब ये कि अब हमें हेड़कॉर्टर कोई इंफ्रमेशन नहीं बेजनी चाहिए नहीं, खबर बेजेंगे, आखरी खबर अलो, मिस्टर कपूर, मैं बोल रहा हूँ, पहचानी मेरी आवास, मैं धरम सिंग बोल रहा हूँ जिसका आपकी वज़े से कोड मार्शल हुआ था, मैं यहां कैसे हूँ, यह बात भी बताओंगा अनिवे एक मैसिज है, आपके लिए नहीं, डांग के उस कुट्ते के लिए, जो हमारी मुमिंट की हर इंफरमेशन डांग तक पहुचा रहा है इस वक्त अगर वो सुन रहा है, तो कान खोल कर सुन ले के डांग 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 की जिन्दगी का आखरी दिन होगा, यह इंफरमेशन नहीं, धरम सिंग का चैलेंज है डांग कभी रांग नहीं होता हाँ सिंथिया, हमें तुमरा की इंतजार था, बहुत अच्छे वक्त पर आई हो तुम देखो तुमारी दावत की खुशी में हमने क्या-क्या मंगवाया है यह देखो फुरूट्स, यह देखो पूरिया और यह इम्रती, बहुत जरूरी है हा, यह धर णी ढव याव, बरह्मनों को बलाओ हाँ, आज तुमारा आशराद है ना, शराद चैंडूअ शूम, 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 शाम, शाइसा मैनम सिंथिया मेजर क्रिशन राउ को छोड़कर बाकी सब हिंदुस्तानियों को मारने में आपना काम रही इसलिए जैनल डाउंग आपको सजाय मौत देते हैं आज से चार दिन के बाद होने वाले आन्यूल देपर आप खुदकुशी करेंगी इसलिए माई ब्यूटिफुल इंटेलिजिंस चीफ मिस सिंथिया अगर इन चार दिनों के अंदर तुमने हमें यह पता करके बता दिया कि डॉंगरीला में इन हिंदुस्तानियों की मदद करने वाला कौन है और वो कहां छपे हैं तो एन्वल डे का दिन तुम्हारे लिए खुदकुशी का दिन नहीं बलके तुम्हारी जिंदगी की सबसे बड़ी खुशी का दिन होगा इसे लिए जल्दी कीजे मिस सिंथिया